जब करण्ट जोहर के स्थुरोईन को दो लड़कियों ने दी भद्धी भद्धी काली एक्ट्रेस ने दिया करारा जवाब बॉलेवर्ट के मशूर डारेक्टर करण्ट जोहर की पिछले दिनों फिल्म स्टूडेंट आप दी यर टू रिलीज हुई थी जिसमें अनन्या पांडे औ तारा सुरिया ने अपना बॉलेवर्ट इंडिस्ट्री में पहला कदम रखा था फिल्म बॉक्स आफिस पर अपना कमाल नहीं दिखा पाई थी लेकिन वहीं दूसरे तरफ तारा की एक्टिंग की चर्चाएं हर तरफ होने लगी थी अब वहीं हाल ही में हुए एक इंटर्व्यू में तारा ने अपने ऐसे अनुभव को शेर किया है जिसकी वज़़से भी वो काफी हैरान रहे गए थी तारा ने अपने अनुभव को शेर करते हुए कहा कि जब वो अपने ही फिल्म स्चूडेंट आफ दी एर टू देखने के लिए धेटर गई थी तब उस दरान उनके पास बैठी दो लड़कियों ने उनकी एक्टिंग का काफी मजाग उड़ाया था तारा ने कहा कि उन दोनों लड़कियों के पास में वो बैठी हुई थी लेकिन उन दोनों महिलाओं को इस बात का अंदाजा नहीं था कि उनके पास तारा ही बैठी हुई है उन्होंने आगे कहा कि फिल्म में एक सीन था जहां मेरी एक्टिंग देखने के बाद वे मेरे बारे में बेहद ही भद्धी बाते कर रही थी लेकिन जब फिल्म खत्म हुई और लाइट्स चाल हुई तो मैंने उन्हें देखा और दोनों मुझे देख कर हैरान थी लेकिन मैंने उन्हें सिर्फ थमसप किया और मैं वहाँ से चली गई तारा ने डेब्यू की दरान बताया कि उन्होंने उन दोनों लड़कियों की बातों का कोई रियक्शन नहीं दिया इसकी अलावा बता दें कि तारा ने बॉलिवूड में अपने दम पर एंट्री ली है उनके परिवा से कोई भी बॉलिवूड से जुड़ा हुआ नहीं है वर्क फ्रेंट के बाद की जाए तो एक्टरिस तारा के पास स्टूडेंट आव दी येर टू के बाद दो प्रोजेक्ट्स हैं वे मिलाप जावेरी के फिल्म मर जावा में काम करने जा रही है इस फिल्म में सिधार्त मलोहुत्रा, रकुलपरीत और रितेश देश्वक के साथ वो देखने को मिलेंगी